चलिए, अब आपको जारखन के पडोस वाले राजे 36 गड लेकर चलते हैं। यहाँ नए नवेले मंत्री खुद को अपने सरकारी बंगले से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। बंगले में ग्री प्रवेश से डर रहे हैं। मंत्रियों को डर क्यों सता रहा है। मंत्री बंगले में क्यों जाना नहीं चाते हैं। क्या 36 गड के मंत्री अंद्विश्वासी हो गए हैं। बंगला नमबर B, पांच बटे 5, जेल रोड राइपुर। बंगला नमबर B, पांच बटे 10, शंकर नगर। और बंगला नमबर D7, D8, शंकर नगर। ये तीनों बंगले अच्छे खासे एरिया में बने हुए हैं। सडकें भी चोड़ी हैं, पॉश हिलाका है। लेकिन 36 गड की नई सरकार के नई नमेले मंत्री इन बंगलों में ग्रह प्रिवेश नहीं करना चाहते। आनाकानी कर रहे हैं, कारण सुनेंगे तो आप माथा पकड़ लेंगे। रायपूर के शंकर नगर का 25 बटे 10 कॉंग्रेस सरकार में मंत्री रहे मुहम्मद अक्वर को ये बंगला अब खाली करना पड़ेगा। चुनाब हार गए हैं, ये बंगला अब नए मंत्री बने तंकराम को अलोट हो गया है। लेकिन तंकराम बंगले को अशुम मान रहे हैं, टेंशन में हैं, ग्रह प्रवेश करने पर अड़ गए हैं। इस बंगले में रहकर पूर क्रिशी मंत्री चंदर शेकर साहू और राम सेवक पैकरा ने भी चुनाब हारा है। तंकराम वर्मा फूँक फूँक कर कदम रख रहे हैं, पूजा पाठ कराने का विचार भी मन में चल रहा है। दर है, बंगले में रहे तो कहीं, चुनाब ना हार जाए। पूजपाठ और टोटके का विचार तो रायपूर के D7, D8 बंगले में भी चल रहा है लक्ष्मी रजबाडे ने हाल ही में मंत्रीपद की शपत ली अभी जशनी चल रहा था कि सरकारी बंगले के अलाउटमेंट ने टेंशन बढ़ा दिया लक्ष्मी सोच रही है कि बंगले में प्रवेश करें या ना करें क्योंकि यहां रहने वाले पूर्मंत्री प्रेम साइटेकाम पूर्वनमंत्री महेश गगडा चुनाभार गए कॉंग्रेस सरकार में मंत्री रहे रूदर गुरु का ये बंगला बीजेपी सरकार बनने के बाद नए मंत्री बने दयाल दास भगेल को अलाट हुआ है लेकिन मंत्री जी डर रहे हैं उन्हें लगता है इस बंगले में प्रवेश किया तो अगला चुनाभार जाएंगे या मंत्री पदना चला जाएं बंगला मंत्री जी का इंतजार कर रहा है और मंत्री जी बंगला बदलने के मूर में है द्यालदास को ज्यादा डर इसलिए भी सता रहा है क्योंकि इस बंगले में रहते हुए पूर्व ग्रह मंत्री ननकी राम कमर चुनाब हार गए रूदर गुरु ने भी हालिया चुनाब इसी बंगले में रहते हारा जिसे हमारे सास्तरों के दूसर कहा गया है जिसे नया बंगला होए या पुराना बंगला मिल रहा है बास्तु दोस रहता है तो अपन नई बंगले में जब या पुरानी बंगले में शिफ्ट होते हैं या मिलता है हमको तो उसमें बास्तु पूजा बेदे मंत्रों के द्वारा करवाना चाहिए जिससे बास्तु दोस हडता है ये 36 गड़ के नई शिक्षामंत्री ब्रिजमोहन अग्रवाल है 20 साल से राजनीती में है चुनाब लड़ रहे हैं और हर बार जीत भी रहे हैं बड़ी बात ये कि पिछले 20 साल से रायपूर में शंकरनगर के इसी 25 बटे एक बंगले में रह रहे हैं कहीं और शिव्टी नहीं होते ये सब चलते रहता है ये खाली सरकारी थोड़ी है प्राइवेट नीजी लोगों का भी होता है मंत्री जी ने अपशगुन और अंद विश्वास को बढ़ावा दिया तो सियासत भी होने लगी सवाल है क्या अपनी हार और हार के डर से बंगलों को मनहूस कहना उचित है ऐसा माना जा रहा है कि मंत्री जी बकाइदा पूजा पाठ कराएंगे और यहां पर कुछ टोटका कराएंगे जो उनके विश्वस्त लोग हैं वो बता रहे हैं उसके बाद इस बंगले में आएंगे मतलब कुल मिलाकर राजधानी रायपूर में ऐसे जो बंगले हैं उनमें आने के पहले मंत्री जी कई बार सोचते हैं कि इस बंगले में जाएं या ना जाएं क्योंकि उनका अगला कैरियर इस बंगले से जुड़ा होता है कि अगले चुनाओं में मंत्री जी कहीं चुनाओं हार ना जाए यह कोई डर और भय नहीं है यह हमारा आस्ता है हम लोग सनातनी लोग है उस आस्ता के साथ में प्रवेश करेंगे इसको कोई डर के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए किसी बंगला या किसी कारले को मन्हूस कहना या किसी कहानी से जोड़ना अनुचित है किसी बी तरह से बंगले या किसी कारले को दोस्त देना मैं समझता हूं कि उचित नहीं अब चुना भारे हैं तो बंगला भी खाली करना पड़ेगा लेकिन क्या नए मंत्रियों को बंगले के नाम पर इस तरह अंद विश्वास फैलाना शोबा देता है अगर आपको याद हो तो देरादून के सीम आवास को भी मनुश माना जाता था पूर सीम तीरस सिंग रावत इस बंगले में शिफ्ट हुए लेकिन कारेकाल पूरा नहीं कर पाए थे लेकिन कुशकर सिंग धामी ने मनुश माने जाने वाले बंगले में खुद को शिफ्ट किया और शायद वो मनुशियत भी खत्म हो गई वो दूसरी बार सीम मन गए यूपी में कहा जाता है कि जो सीम नोईडा जाएगा वो कारेकाल पूरा नहीं कर पाएगा सीम योगी ने इस ब्रहम को तोड़ दिया है ना कमाल की वाते राजनीती में भी मंतरी जी अब मुफ्त मैं हमारी एक सला सुन लीजिए ये मैं 36 गड़वालों से कह रहा हूँ ना पुराने मंतरी हारते ना ये बंगले खाली होते ना आपकी सरकार बनती और ना आपको नई अलॉट्मेंट की चिठीया दे तो आपको तो इन बंगलों को और और भी शुम मानना चाहिए शुकर गुजार होना चाहिए आपको क्योंकि आपको इन में रहने का मौका मिल रहा है और पिछले मंत्रियों ने जनता की उमीदों पर खरे उतरने का काम नहीं किया इसलिए ये बंगले खाली होकर आपके हिस्से में आए है अब आप बंगलों पर नहीं अपने कामों पर गौर कीजिए आप जनता की सुनिए तो शायद पांच साल बाद कोई इन बंगलों के माथे अपनी नाकामी का ठीकरा नहीं फोड़ेगा या आपको फोड़ने का मौका नहीं आएगा ABP News आपको रखे आगे